2.0 के 400 करोड के VFX को शारुक खान ने हराया चुटकियों में आखिर कैसे जाने यहाँ अक्षे कुमार की फिल्म 2.0 का इन दिनों बेसबरी से इंतजार किया जा रहा है जैसा कि आप जानते ही है कि फिल्म की फाइनली रिलीज डेट सामने आ गई है वही जल्दी फिल्म का टीजर भी रिलीज किया जाने वाला है अब इस बात से तो आप वाकिफी हैं कि 2.0 इस वक्त बॉलिवुड की सबसे महंगी फिल्म होने वाली है जिसका बजट 400 करोड रुपे है लेकिन ये क्या 400 करोड की इस 2.0 को शारुक खान ने चुटकियों में हरा दिया है आपको बता दे शारुक खान की फिल्म जीरो इसी साल डिसेंबर में रिलीज की जाने वाली है जिसका फैन्स बेस अबरी से इंतिजार कर रहे है वहीं फिल्म में काफी VFX का इस्तिमाल किया गया है जिसकी वज़े से फिल्म खूब सुर्खियों का हिस्सा बनी हुई है साथ ही साथ फिल्म को लेकर एकसाइटमेंट भी जादा है वहीं आपको बता दूँ फिल्म से दो टीज़र रिलीस किये जा चुके है एक नियू यर के मौके पर रिलीस किया गया था जहां शारुक खान की जलक देखने मिली थी अब ये तो आप जानते ही हैं कि इस फिल्म में शारुक खान दौर्फ किरदार में नजर आने वाले हैं तो वहीं फैन्स इस फिल्म के लिए बेहत जादा एक्साइटेड हैं वहीं दूसरे टीजर की बात करें तो सलमान खान की एंट्री नजर आई है फिल्म जीरो में यही कारण है कि रिलीस के पहले ही शारुक खान की फिल्म जीरो इन दुनो खूब सुरक्षियों का हिस्सा बनी हुई है वहीं आपको बता दू फिल्म 2.0 चार सो करोड के बजट में बनी हुई है लेकिन फिल्म की इतनी हाइप नहीं है जितनी शारुक खान की फिल्म जीरो को लेकर है तो हम यही उमीद करते हैं कि दोनों ही फिल्म में अच्छी कमाई करें और लोगों को खूब पसंद आए तो दोस्तों इसको लेकर आपकी क्या राय है यह हमें जरूर बताएं नीचे कॉमें सेक्शन में और बॉलिवूड की अपडेट्स के लिए जुड़े रहें बॉलिवूड टशन के साथ